एक शहर में एक बहुत बड़ा घर था, उस घर में मनीश अपनी तीन बेटियों के साथ हसी खुशी रहता था मनीश का शहर में बहुत बड़ा व्यापार था, उसके घर में किसी चीज की कमी नहीं थी, सिवाए एक चीज के मनीश की बीवी की मौत एक कार एक्सिडेंट में हो गई थी जिसकी कमी हमेशा उसे महसूस होती थी मनीश ने अकेले ही अपनी बेटियों को पाला पोसा था उसकी तीनों बेटियां बहुत ही सुन्दर थी पर उसकी सबसे चोटी बेटी चाया सबसे सुन्दर थी मनीश अपनी दोनों बड़ी बेटियों से बहुत प्यार करता था पर सबसे चोटी बेटी चाया को वो बिल्कुल पसंद नहीं करता था उसका कारण ये था कि चाया जब पैदा हुई थी तभी उसकी मा की मौत एक कार एकसिडेंट में हो गई थी मनीश अपनी बीवी की मौत का कसुरवार अपनी सबसे छोटी बेटी चाया को समझता था इसलिए वो उसे बिल्कुल प्यार नहीं करता था एक शाम मनीश जब घर आता है वो अपनी दोनों बड़ी बेटियों को आवाज देता है माया, संगीता, कहां हो तुम दोनों? चल्दी आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ पापा, पापा, हम आपका ही इंतजार कर रहे थे जल्दी से दिखाओ, आप हमारे लिए क्या लाया हूँ ये देखो संगीता, मैं तुम्हारे लिए कितने सुन्दर जूते लाया हूँ मेरे लिए क्या लाया हूँ पापा, मुझे भी दिखाओ चाया दूर खड़ी सब देख रही थी उसे लगा कि उसके पापा उसे अभी आवाज देकर बुलाएंगे और उसे भी कुछ देंगे वो इंतजार करती रही पर उसके पापा ने उसकी तरफ देखा भी नहीं वो फिर डरते डरते अपने पापा के पास गई और धीरे से बोली आप मेरे लिए क्या लाए हो तुझे इस घर में खाने पीने को ढंक से मिल रहा है ना तो उसी में खुश रहे समझी जादा उमीद बत लगा जाकर अपना काम कर चाया रोते रोते अपने कमरे में भाग जाती है वो बहुत रोती है और अपनी मा को बहुत याद करती है चाया अपने पापा के दिल में भरी गुसे को प्यार में बदलने की बहुत कोशिश करती थी वो उनके लिए अच्छा अच्छा खाना बनाती थी उनके सारे काम करती पर सब बेकार था मनीश कुछ चाया पढ़ना तो कभी प्यार आता और नाही तरत एक दिन मनीश अपनी बेटियों के साथ बैट कर नाश्ता कर रहा होता है मैं कुछ दिनों के लिए बाहर काम से जा रहा हूँ तुम अपना ध्यान रखना और अच्छे से घर में रहना आप कहां जा रहे हो पापा क्या हम आपके साथ नहीं चल सकते नहीं बेटा दरसल वहां आसपास काजी रंगा नाम का जंगल है तो तुम्हें वहां ले जाना ठीक नहीं है तुम लोग घर पर ही रहो और खूब मजे करना संगीता माया और छाया उदास हो जाते हैं मैं सुना है जहां आप जा रहे हो वहां के जंगलों में बहुत सुन्दर फूल होते हैं जो बिना पानी और मिटी के भी बहुत समय तक ताजा रहते हैं मुझे वो फूल चाहिए छाया इंतजार कर रही होती है कि उसके पापा उससे भी पूछेंगे पर ऐसा नहीं होता सब नाश्टा करके हट जाते हैं और मनीश अपने जाने की तैयारियों में लग जाता है छाया मनीश का सारा जरूरी सामान बान देती है मनीश अगली ही सुबा निकल जाता है एक दिन के लंबे सफर के बाद मनीश होटर में पहुँच जाता है जहां उसने अपने लिए एक कमरा बुक किया हुआ होता है मनीश कुछ दिन वहीं रहता है और अपने सारे काम खत्म कर लेता है उसके बाद वो अपनी सबसे बड़ी बेटी के लिए एक सुंदर सी मोतियों की माला खरीदने के बाद मनीश सीधा जंगल की ओर निकल जाता है वो माया के बताय फूलों को बहुत ढूंडता है पर वो उसे कहीं नहीं मिलते फूल ढूंटे ढूंटे वो जंगल के बहुत अंदर पहुँच जाता है अचानक उसे एक बहुत सुन्दर और अलग सा घर दिखाई देता है मनीश धीरे धीरे उस घर की तरफ बढ़ता है उसकी नजार अचानक से उस घर के बगीचे पर पढ़ती है जिसमें माया के बताए हुए फूल लगे हुए थे मनीश उन फूलों को देख कर बहुत खुश हो जाता है आखिर वो खुश हो भी क्यों न वो शाम से उन फूलों को ढून रहा था अब मनीश बिलकुल भी वक्त बरबाद न करते हुए उन फूलों को तोड़ लेता है और अपने ठेले में भरने लगता है फूल तोड़ते ही मनीश को बहुत अजीब सा महसूस होता है आसपास बहुत तेज हवा चलने लगती है और अजीब सी आवाज भी सुनाई देने लगती है मनीश बहुत ही डर जाता है वो जल्दी से वहां से भागने लगता है पर वो अचानक किसी से टकरा जाता है मनीश गर्दन उठा कर उपर देखता है तो उसकी आँखे फटी की फटी रह जाती है उसके सामने एक बहुत खतरनाग भूत खड़ा होता है भूत भूत मुझे चाने दो ऐसे कैसे चाने दूँ तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बगी जैसे फूल तोड़ने की अब मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा भूत मनीश की गर्दन पकड़ लेता है और उसे मारने ही वाला होता है कि तब ही मनीश रोने लगता है मुझे चाने दो मेरी तीन बेटिया है वो मेरा घर पर इंतजार कर रही होंगी उनका इस दुनिया में मेरे सिवा कोई भी नहीं है उनकी माँ भी बहुत सालों पहले मर गई तू मुझे पहले ये बता कि तू ने मेरे बगीचे से फूल क्यों तोड़े मेरा बगीचा और उसमें लगा फूल मुझे जान से भी जादा प्यारा है मुझे बाफ कर दो मुझे नहीं पता था मुझे से बहुत बड़ी गलती हो गई दरसल मेरी बेटी ने इन फूलों का जिक्र किया था और उसी ने इन फूलों को लाने के लिए बोला था मनीश्ट को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे उसे तो अपनी दोनों बड़ी बेटियां और अपनी जान बहुत प्यारी थी उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था अचानक उसे एक तरकीब सूचती है वो सोचता है क्यों ना माया की जगा चाया का नाम उस भूत को बता दिया जाए ताकि वो भूत माया की जगा चाया को खा जाए और हमेशा के लिए चाया की जिम्मेदारी उसके सर से दूर हो जाए मनीश माया की जगध चाया का नाम उस भूत को बता देता है मनीश जल्दी से अपने घर जाता है संगीता, माया, चाया कहा हो बेटी चाया, तुम्हें मेरे साथ अभी कही चलना होगा कहां पापा? चाया बिना कोई सवाल किये अपने पापा के साथ चल पड़ती है चाया पूरे रास्ते सोचती रहती है कि आखिर उसके पापा उसे कहां लेकर जा रहे है पर डांट के डर से पूछने की हिम्मत नहीं कर पाती मनीश चाया को जंगल में लेकर जाता है चाया बिना कोई सवाल किये अपने पापा के साथ चलती रहती है कुछ दिर बाद वो भूत के घर पहुँच जाते है मनीश चाया को उस घर के अंदर ले जाता है घर के अंदर एक बहुत ही डराबना भूत बैठा होता है चाया उस भूत को देखकर बुरी तरह चिलाने लगती है बचाओ बचाओ पापा पापा मुझे ये कहां ले आए मुझे घर जाना है बचाओ बचाओ पापा अब तुझे यही रहना पड़ेगा समझी भूत अपनी अंगुठी मनीश के हाथ से निकाल लेता है मनीश अपने घर चला जाता है चाया रोती रह जाती है पर मनीश एक बार भी उसकी तरफ पलट कर नहीं देखता अब तुझे यही मेरे साथ इस घर में रहना पड़ेगा मुझे चानी तो, मुझे छोड़ तो भूत चाया की एक बात भी नहीं सुनता और उसे एक कमरे में बंद कर देता है वो उसे बहुत डराय करता था और खाने को भी नहीं देता था चाया दिन रात रोती रहती थी एक दिन उस भूत के पैर में जादूई बगीचे से एक कांटा लग जाता है वो जादोई कांटा भूत के पैर में बहुत बुरा जख्म कर देता है कि भूत कुछी दिनों में ठीक से चलना फिरना भी बंद कर देता है चाया को उस भूत पर तरस आने लगता है वो उस भूत के लिए एक मलहम बनाती है और उसके पैर में लगाने लगती है भूत ये सब देखकर बहुत हैरान हो जाता है भूत को चाया पर बहुत तरस आने लगता है वो धीरे धीरे चाया को पसंद करने लगता है अब वो चाया का बहुत ध्यान रखता वो जो चाती वो जादू से उसके लिए ले आता अच्छा खाना, सुन्दर कपड़े, सुन्दर सुन्दर फूल और सब कुछ बहुत जल तोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए सब कुछ बहुत अच्छा था पर चाया अभी भी बहुत उदास थी वो अपने पापा और बेहनों को बहुत याद करती थी एक दिन जब वो सब को याद करके रो रही होती है तो भूत उसे एक जादूई शीशा देता है जिसमें वो जिस मर्जी को देख सकती थी च्छाया सबसे पहले अपने परिवार को उस शीशे में देखती है और वो देखती है कि उसके पापा बहुत बिमार है चाया भूत के पास जाती है मेरे पापा बहुत बिमार है मुझे उनके पास जाने दो मैं तुम्हें वहाँ नहीं जाने दे सकता मैं यहाँ अकेले नहीं रह पाऊंगा मैं वापस आ जाऊंगी भूत चाया को उसके घर भेज देता है और उसे एक जादूई फूल देता है जिसे सूंगने से उसके पापा बिल्कुल ठीक हो जाए चाया अपने परिवार से मिलकर बहुत खुश हो जाती है वो अपने बिमार पापा के पास जाती है मनीश फूल सूंगते ही बिल्कुल ठीक हो जाता है अब उसे अपने किये पर बहुत पच्तावा होता है मुझे बाफ कर दे बेटी मैंने तेरे साथ बहुत बुरा किया मुझ जैसा बुरा बाफ किसी का नहीं होगा मैं? मैं तुझे मौत की मुँ में डालाया और आज तूने ही मेरी जान बचाई है मैं तुझे कहीं जाने नहीं दूँगा तुझे यहीं रखूगा अपने पास नहीं पापा, मुझे जाना होगा मैं वादा करके आई हूँ कि मैं वापस आजाओगी इसलिए मुझे अब वापस जाना होगा मनीश और उसकी दोनों बड़ी बेटियां बहुत रोते हैं पर छाया वहाँ से चली जाती है और उस भूत के पास पहुँच जाती है मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था कि तुम वापस आ जाओगी मैंने बच्पन से कभी अपने लिए किसी के दिल में प्यार नहीं देखा सिर्फ तुम थे जिसने मुझे समझा मेरा ध्यान रखा और खुश रखा मैं तुमें पसंद करने लगी हूँ मुझे फर्ट नहीं पड़ता कि तुम कोई भूत हो भूत चाया की ये बात सुनते ही एक सुन्दर लड़के में बदल जाता है चाया ये देख कर हैरान रह जाती है तुम तो भूत थे तुम कैसे बदल गए दरसल मैं भी तुम्हारी तरह एक साधारण इंसान हूँ और मेरा नाम गौरव है एक गिन मैं जंगल में भटक गया एक भूत में मुझे पकड़ लिया और मुझे जादू से भूत बना दिया मेरा दिल भी भूतों की तरह कठोर हो गया था पर धीरी धीरी तुम्हारी वजह से मैं बदलने लगा और लगता है आज तुम्हारी वजह से ही उस जादू का असर मेरे उपर से खत्म हो गया क्योंकि उस भूत ने कहा था कि कोई सच्चे और अच्छे दिल वाली लड़की ही तुझे तेरे असली रूप में ला सकती है चाया और गौरब शादी कर लेते हैं